हेलो नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है कपेल और स्वागत आप सभी कप हो आपकी सक्सेस में फ्रेंड्स इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं बाइलोजी के टॉप 300 इंपोर्टेंट कोशन आंसर यह वीडियो इस सीरीज का पार्ट 4 है जिसमें हम लोग कोशन नमर 76 से लेकर कोशन नमर 100 तक डिसकस करेंगे यह सबी कोशन आपके आने वाले हर एक परतुगी परिछाओं के लिए बहुत ही महतपूर्ण है तो इसलिए आप इस वीडियो को सुरुशन तक जरू देखेगा और इन्हें याद कर लिजेगा अगर आप इस वीडियो का फिर पीडियो फाल डॉनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारा टेलिग्राम चैनल फूर आपकी सकसे जोयन कर इसका पीडियो डॉनलोड कर सकते हैं टेलिग्राम चैनल जोईन करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ओके, तो चले अब कोशन के और बढ़ते हैं, तो यहाँ पर कोशन बर 76 है, अनुवानसिक्ता का जनक किसे कहा जाता है, तो अनुवानसिक्ता का जनक, फादर अफ जनेट कहते हैं, अनुवानसिक्ता के बारे में सरोपर्थम जानकारी ग्रेगर जोहान मेंडल ने दी थे, इसी कारण ग्रेगर जोहान मेंडल को जो है, अनुवानसिक्ता का जनक कहा जाता है, नेक्स्ट कोशन है, कोशन बर 77, इलेक्ट्रॉन सुचमदर्सी की खोज नौल तथा र चोटी हड़ी है स्टेपीज या कान में स्थित होती है मध्यकान में मानोशरीर के सबसे छोटी हड़ी स्टेपीज होती है जो की मध्यकान में स्थित होती है next question है question number 79 मानो शरीर की सबसे बड़ी हड़ी कौन सी है तो मानो शरीर की सबसे बड़ी वा सबसे लंबी हड़ी है फीमर ठीक है मानो शरीर की सबसे बड़ी वा सबसे लंबी हड़ी फीमर है फीमर हड़ी कहां स्थित होती है तो यह जांग में स्थित होती है तो जांक की हड़ी फिमर जो है यह मानो शरीर की सबसे बड़ी वा लंबी हड़ी है यहाँ पर देखे टीबिया और फिबूला यह दोनों हड़िया जो है यह कहां पर इस्तित होती है कहां पाई जाती है तो टिबिया और फिबूला नामख़डियां जो है ये टांग में पाई जाती है Next question है question number 80 हरित ग्रंथियां समंदित है तो हरित ग्रंथियां किसे समंदित है तो ये उत्सर्जन से समंदित है हरित ग्रंथियां जो है ये उत्सर्जन तंत्र से समंदित है next question है question number 81 समुदरी चुहिया किसे कहा जाता है तो समुदरी चुहिया काईटीन को कहा जाता है next question है question number 82 मानव सरीर में पाचन का अधिकांस भाग की संग में संपन होता है तो मानव सरीर में पाचन का अधिकांस भाग जो है वह छोटी आत में संपन होता है small intestine में मनुस्य में पाचन किरिया कहां प्रारंब होती है तो मनुस्य में पाचन किरिया जो है वह मुह से प्रारंब होती है next question है question number 83 पौधों में कौन सा उत्तक जल का समवहन करता है जल का समवहन तो देखें पौधों में जल का समवहन जायलम करता है जड से लेकर पत्यों तक जल का समवहन कौन करता है तो वह जायलम करता है और पत्यों द्वारा बनाये गए भोजन को पौधों के अन्य भागों में पहुंचाने का कारी कौन करता है तो वह फ्लोईम करता है तो जल का समवहन जो है जायलम करता है और भोजन का समवहन जो है वह फ्लोईम करता है नेक्स्ट कोशन है कोशन मर 84 BCG टिके का इस्तेमाल आम तोर पर किस से बचने के लिए किया जाता है तो BCG, BCG का टिका, BCG टिके का इस्तेमाल जो है किस से बचने के लिए किया जाता है तो यह यह च्माट, यूबर क्लोसिस यानि TB रोग से बचने के लिए किया जाता है BCG का टिका जो है TB रोग के रोग थाम के लिए जो है दिया जाता है BCG का टिका गाय और भैस के थनों में दूद उतारने के लिए किस हार्मून की सुई लगाई जाती है तो गाय और भैस के थनों में दूद उतारने के लिए ओक्सिटोसिन नामक हार्मून की सुई लगाई जाती है तो गाय और भैस के थनों में दूद उतारने के लिए ओक्सिटोसिन हार् एस्ट्रोजन का स्राव किस से होता है किस के द्वारा होता है तो एस्ट्रोजन का स्राव किस के द्वारा होता है तो एस्ट्रोजन का स्राव जो है इस्ट्रोजन का स्राव इसका स्राव ग्रैफियन पुटिकाउं द्वारा होता है एस्ट्रोजन क्या है तो एस्ट्रोजन एक इस्त्रिलिंग हार्मुन है जो महिलाओं के प्रजनन तंत्र तथा दुत्यक लैंगिक लच्छनों जैसे स्तनों, दुगद गरंतियों, गर्भासे एवं यूनी आदि के विकास एवं नियुमन के लिए उतर दाई है अगला प्रशन है ब्रेंट ट्यूमर को हटाने और कैंसर के उपचार में इस्तिमाल किया जाने वाला समस्थानिक है नेक्स्ट कोशन है कोशन मेर 89 निम्न में से कौन सा पसू अपना लिंक बदल सकता है तो वा पसू है वा है गोंगा स्नेल गोंगा क्या है तो देखे गोंगा जो है गोंगा क्या करते हैं जब वे जन्म लेते हैं जब पैदा होते हैं ये तब वे male होते हैं बाद में वे अपनी life में अपने link को जो है अपने sex को change कर लेते हैं female में तो जन्म लेते हैं उस समय ये male होते हैं गोंगा जन्म लेने के समय male होते हैं उसके बाद अपनी life में वे अपने link को change कर लेते हैं female मे तो इसका right answer हो जाएगा option B गोंगा अपना link बदल सकता है तो वह है गोंगा next question है question number 90 निम्बू का डाइबेक रोग किसके कारण होता है तो निम्बू का एक रोग है डाइबेक रोग डाइबेक रोग या किसकी कमी के कारण होता है तो यह तामबा की कमी के कारण होता है निम्बू में तामबा की कमी के कारण जो है डाइबेक रोग निम्बू का डाइबेक रोग होता है नेक्स्ट कोशन है कोशन में 91 जिस रूप में पौधे नाइट्रोजन प्राप्त करते हैं वह है तो वह है नाइट्रेट पौधे जो है नाइट्रोजन नाइट्रेट के रूप में प्राप्त करते हैं नेक्स्ट कोशन है कोशन में 92 आलू का खाने योग्या भाग होता है तो आलू का खाने योग्या भाग कौन सा होता है तो आलू का खाने योग्या भाग तना होता है ठीक है तना आलू किस कुल से समंदित है तो आलू का पौधा सोलेनेसी कुल से समंदित है सोलेनेसी कुल का पौधा है आलू नेक्स्ट कोशन है कोशन में 93 एस्चे रिच्या कोलाई कहां पाय जाते हैं तो एस्चे रिच्या कोलाई या एक तरह का जीवानू है जो आम तोर पर स्वस्थ मनुस्य की आत में पाया जाता है तो S.J. रिच्या कुलाई कहां पाया जाते हैं तो ये मनुस्य की आत में पाया जाते हैं नेक्स्ट कोशन है कोशन मन 94 रीड के हड़ी को इस नाम से भी जाना जाता है तो read के हड़ी, backbone को और किस नाम से जाना जाता है तो इसे मेरुदंड के नाम से जाना जाता है, spine के नाम से, ठीक है read के हड़ी को जो है, मेरुदंड के नाम से भी जाना जाता है next question है, question 95, hemoglobin कहां पाया जाता है तो हीमोगलोबिन जो है यह कहां पाया जाता है तो यह रक्त में पाया जाता है ब्लड में देखें ब्लड में आर्बिसीज पाया जाता है ब्लड में आर्बिसीज पाया जाता है red blood cells और इसी rbc के अंदर हिमोग्लोबीन पाय जाते है rbc के अंदर हिमोग्लोबीन पाय जाते है ठीक है हिमोग्लोबीन का मुख्यकारी क्या है तो इसका मुख्यकारी सरीर के अंदर oxygen का परिवहन करना है next question है question 96 सबसे अधिक गुनसूत्र किस में पाय जाते हैं तो सबसे अधिक गुनसुत्र क्रोमोसोम किस में पाय जाते हैं तो वे सबसे अधिक क्रोमोसोम टेरीडोफाइट्स में पाय जाते हैं इसमें लगभग 1300 से लेकर 1600 तक के गुनसुत्र पाय जाते हैं ठीक है मेड़क में 26 गुनसुत्र पाय जाते हैं और कबुत्तर में 80 गुनसुत्र पाय जाते हैं नेक्स्ट कोशन है कोशन में 97 हैमर, एन्वील और स्टीरप हड़ियां हैं जो सरीर के की संग में पाय जाती है तो हैमर, एन्वील और स्टीरप ये हडियां हैं ये हमारे सरीर के कान में पाय जाते हैं कान में, मद्य कान में हैमर, एन्वील और स्टीरप का दूसरा नाम क्या है? तो इनका दूसरा नाम है मैलियस, इंकस और स्टेप्स hammer को malleus काते हैं anvil को incus काते हैं और stir up को steps काते हैं ये तीनों हड़ियां मद्यकार में पाई जाती है चलिए आप comment box में बताए मानो सरीर की सबसे छोटी हड़ि कौन सी है और वा कहां पाई जाती है next question है question 98 जिन सब्द का सर्वपर्थाम परियोग किस ने किया तो जिन सब्द का परियोग सर्वपर्थाम किस ने किया था विल्यम जोहांसन ने किया था next question है question 99 पादप कोशिकाओं का सबसे बाहरी आवरन क्या कहलाता है तो पादप कोशिकाओं का सबसे बाहरी आवरन कोशिका भित्ती कहलाता है सेलवाल कहलाता है कोशिका भित्ती किस चीज का बना होता है तो या सेलूलोज का बना होता है कोशिका भित्ती जो है या सेलूलोज का बना होता है last question है इस वीडियो का question number 100 मानाव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन सा है तो सबसे बड़ा आंत्रिक अंग अगर पूछा जाता तो इसका आंसर होता लीवर, ठीक है, यकरित, लेकिन यहां पर सिर्पर सबसे बड़ा अंग पूछा गया है, तो सबसे बड़ा अंग जो है, मानोसरी का सबसे बड़ा अंग तो अच्छा है, स्कीन है, तो friends ये थे biology के top 25 question answer, अगर ये वीडियो आपके लिए helpful रही हो, तो please इस वीडियो को like and share जरूर कर दीजेगा, अब मिलतें next वीडियो में, thanks for watching.